एक आदमी जिसका नाम रहीम था, जो बहुत नेक और शरीफ इनसान था, जिसने कभी अपनी जिन्दगी में किसी गैर औरत को बुरी निगाह से नहीं, देखा उस आदमी के घर की हालत बहुत खराब हो गई थी, नौबत यहां तक गई, के घर में फाके हो गए उस आदमी की एक जवान बेटी थी, जब फाके हद से बढ़ गए तो एसस, वो लड़की अपने छोटे बहन भाई की हालत देखकर, बहुत परेशान होने लगी उसके दिमाग में तरह तरह के, सवाल उठने लगे उसने सोचा के क्यूं ना, मैं घर से निकल कर किसी काम की तलाश करूं, जिससे मैं अपने घर वालों का पेट भर सकूं, उस लड़की ने ये सोच कर घर से बाहर, अपने कदम निकाल लिये और काम की तलाश, में बजार में निकल पड़ी कभी किसी के घर में काम, मांगने गई तो कभी किसी की दुकान में मगर किसी ने, उसे काम नहीं दिया वो ठकहार कर अपने घर, वापस लोट आई कई दिन तक रोज वो ऐसे ही, काम की तलाश में घर से बाहर जाती और शाम, को ठकहार के घर लोट आती जब कहीं भी उसे, कोई काम नहीं मिला तो वो लड़की गलत कदम, उठाने पर मजबूर हो गई, दिल में इरादा करके घर से, निकली की आज मैं अपना शरीर बेचूगी और कुछ खाना खरीदूगी वो लड़की घर से बाजार, जा पहुची जिस्म बेचने लड़की वहां गई और लोगों को अपनी तरफ आकरशित करना शुरू कर दिया, वो लोगों को अपनी तरफ आकरशित करने की कोशिश कर लेकिन किसी ने भी उस पर ध्यान नहीं दिया, ध्यान तो दूर, किसी ने उसकी और निगाह तक उठा कर नहीं देखा, लोग आते और उसकी और नजर उठाए बिना, निकल जाते इसी तरह खड़े खड़े लड़की को, शाम हो गई, वो परेशान होकर घर की और कदम बढ जाने लग गई, जब घर पहुँची तो अपने वालिद को परेशानी में देखा दरवाजे पर बाप ने बेटी को देखा और पुछा, बेटी कहां गई थी, लड़की अपने वालिद की बात सुन कर उनके पे रो, मैं गेर कर रोने लगी और माफी मांगने लगी, और फि इसम बेचने गई थी, लेकिन एक भी आदमी ने भी मेरी तरफ नजर तक उठा कर नहीं देखा, पूरी बात सुनने के बाद बाप ने अपनी बेटी से कहा कि बेटा तुम्हारे बाबा ने आज तक कभी किसी गैर औरत को आँख उठा कर नहीं, देखा तो यह कैसे हो सकता था कि कोई तुम्हें नजर उठा कर देखता, सबाक, इसलिए अपनी गंदी निगाह, किसी ओरत पर मत डालो, क्योंकि नजर गर्म बीज होता है जैसा बोगे, कल को वैसा ही पाओगे, आज आप अपने आपको खबरदार करेंगे तो, कल तुम्हारी ओलाद भी महफूज र कहेगी,